35 सेकेंड के वीडियो से पता चला आई पेल 2023 में होगी रिशप पंद की वापस तो यहां, रिशप पंद दिल्ली कैपिडल्स के पूर्व कप्तान और अभी तिलाल घर पर है और रिकवरी कर रहे हैं जैसा कि आप फोटूम देख रहे हैं और बोल रहे हैं वो कि I am still in the game बॉस यानि कि वो अभी भी गेम का ऐसा है, अभी भी क्रिकेट से दूर नहीं हुए हैं तो भाई, एक 35 सेकेंड का वीडियो जो है रिशप पंद का सूशल मीडिया पर वाइरल हुआ जो उन्हों ने खुद डाला और साथी साथ एक कंपनी ने भी डाला था प्रमोशन के लिए, जिसमें रिशप पंद अपनी जर्नी के बारे में थोड़ा सा बता रहे हैं कि भाई, मैं क्रिकेट और खाने से दूर नहीं रह सकता, तो डॉक्टर प्रमोशन का बयान आया था, जब उन्होंने कहा था कि मैं चाहता हूं कि भाई, रिशप पंद डगाउट में बैठे, मेरे साथ बैठे, हम लोग कैप उनके नंबर की, उनके जर्सी नंबर की कैप पहनेंगे और वो रहेंगे तो एक मोटिवेशन रहेगा, इंस्पिरेशन रहेगा, वो भले ही आसपास रहें, तो एडलीस टीम को लगेगा कि हां, रिशप पंद साथ है, तो मैं चाहूंगा कि अगर रिशप पंद अवेलेबल हों, और अगर वो आ सकते हैं तो इसलिए ऐसी खबर आ रहे थी कि शायद रिशप पंद आपको डगाउट में दिख जाएं या स्टेडियम में दिख जाएं, बट ऑफिशल अपडेट अब तक ऐसी कुछ नहीं है, वीडियो के थुरू लोगों ने माना कि भाई, शाद रिशप पंद आई पेल बापसी कर रहे हैं, जबकि कप्तान तो भाई, डेविड वॉनर है, उन्हें कप्तान मना दिया गया है, वाइस कैप्टन अक्षर पडेल है, तो इस वीडियो में वो एक कंपनी का प्रचार कर रहे थे, जिसमें फूट डिलिवरी के बारे में वो बात कर रहे थे और उन से उनका टाई अप हुआ, जिसका प्रमोशन करने, रिशप पंद ने एक 35 सेकंड का वीडियो अपने सोचल मीडिया अकाउंट पर शेयर किया, और उसके बाद से भहिया ट्रेंड करने लगे, और लोग बोलने लग गही बात ODI World Cup या आईशा कप की तो तब तक देखते हैं कि रिशप पंद रिकवरी कर पाते हैं या नहीं बट अभी जितने भी प्लेयर्स या जो भी उनके दोस्त मिलने जाते जब फूटो आती हैं तो पता चलता है कि रिकवरी अच्छी से कर रहे हैं, तेजी से कर रहे ह पट फिलाल वो अभी घर पर हैं और सिर्फ वीडियो के तुरू उन्होंने बताए कि मैं तचान करना हूँ, अब आपकी इस बारे में क्या रहा है, आप कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके बताईएगा, साथी साथी ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक और शेयर को दरू कीजिए और स्पोर्ट फैक्ट चैनल को सब्सक्राइब करना हूँ, मत भूलेएगा